Hello student, there is a good news for JKSSB student. Myself is Afraz Ahmed और आप देख रहे हैं my YouTube channel smart physics official. मैं आपके लिए लेकर आया हूँ complete physics course for various exam. Example के तौर पर जैसे फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट है हमारे पास, सब इंस्पेक्टर या इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम है, या अगर हम बात करें जूनियर स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट का अगर एग्ज़ाम है, और बहुत सारे एग्ज़ाम है जिसके अंदर फ़िज़िक्स का कोर्स होता है। कुछ ना कुछ हिस्सा हमें फ़िज़िक्स का मिलता ही है, तो वो कोर्स मैं यहाँ पर कंप्लीट करूँगा। तो आप सभी बच्चे जो भी ये तैयारी कर रहे हैं एग्ज़ाम की, वो यहाँ से सीख सकते हैं, अपने कंसेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। इन डिटेल में आपको समझाऊँगा। हम क्या करेंगे कि आपके टेस्ट भी लिया करेंगे, आपसे रिस्पॉन्स भी हमने लेना है। जितने भी स्टूडेंट जे के एस एस बी की तैयारी कर रहे हैं अभी, तो वो फ़िज़िक्स का कोर्स यहाँ से सीख सकते हैं। इन डिटेल आपको हर एक चीज़ पढ़ाई जाएगी अच्छे से। चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम अपना टॉपिक, जिसमें हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे UNIT AND MEASUREMENT. तो सबसे पहला जो टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है UNIT AND MEASUREMENT का। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं UNIT AND MEASUREMENT. अब फिज़िक्स के अंदर इस चीज़ की नीड क्यों पड़ी, तो ये आप ऐसे भी समझ सकते हो कि मेज़रमेंट करना तो आजकल एक आम सी बात होगी, हर जगह मेज़रमेंट की जाती है, चाहे आप शॉप के ऊपर चले जाओ, चाहे आप किसी से दूध लेते हो, हर जगह मेजरमेंट की ज़रूरत तो पड़ती ही है। बट एक हमारे पास एक यूनिट होना चाहिए ना जिसमें हम मेज़र करेंगे। तो किस तरीके से शुरुआत होती है मेज़रमेंट करने की, तो हम उसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड सीखेंगे। देखो, मैं आपको कोई थ्योरी नहीं लिखाऊंगा, अगर आपको इन डिटेल पढ़ना है तो आप मेरे जो फिज़िक्स के चाहे जो प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिल जाएंगे लेक्चर, जैसे एलेवेंथ की फ़िज़िक्स के अंदर आपको इन डिटेल ये सब कुछ मिलेगा। बट हमें करनी है तैयारी जे के एस एस बी की, तो हमें इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखनी है, ना कि इन डिटेल आपको पढ़ना है। अगर आपको इन डिटेल पढ़ना चाहते हो तो आप वो मेरे लेक्चर सुन सकते हो जाकर। ओके, तो हम अगर मेजरमेंट की बात करें तो आप ये बखूबी जानते हो कि मेजरमेंट की ज़रूरत क्यों है। अब UNIT AND MEASUREMENT करने से पहले ना हमें कुछ क्वांटिटीज़ का पता होना बड़ा ज़रूरी है। तो जो फर्स्ट डेफिनेशन हम डिस्कस करेंगे वो है physical quantity क्या होती है। physical quantity ऐसी कोई भी क्वांटिटी जिसको हम डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मेज़र कर सकें। याद रख लेना, आपको आ सकता है एग्जाम में कि बताइए कौन सी physical quantity हैं यहाँ पर जो गिवन्स दी गई हैं। तो अपने ये याद रखना है कि कोई भी ऐसी क्वांटिटी जिसको हम डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मेज़रमेंट कर सकें, उस क्वांटिटी को हम क्या बोलते हैं, ये है हमारे पास physical quantity. तो क्या डेफिनेशन है इसकी, अपने इन सिंपल का याद रखना है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्या कर सकें, मेज़र कर सकें, जिस क्वांटिटी को हम डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मेज़र कर सकें उसको हम बोलते हैं, ये है हमारे पास physical quantity. Example velocity of light, velocity of light को हम मेज़र कर सकते हैं, yes it is, it will be measurable, तो this is a physical quantity. और आप एग्जांपल मास है हमारे पास, टाइम है हमारे पास, ठीक है, there are lot of physical quantities. अपने बस ये याद रखें जिसको हम मेज़र कर सकें, जो क्वांटिटी मेज़रेबल होंगी वही हमारे पास हैं physical quantity होती हैं। अब physical quantity हमारे पास होती हैं दो टाइप्स की, ये भी आपने याद रखना है। पहले यहाँ पर आप एग्जाम्पल क्या याद रख लोगे, एग्जाम्पल हमारे पास जैसे मास है, ठीक है, वॉल्यूम आ गया हमारे पास, एरिया आ गया हमारे पास, ठीक है, टाइम आ गया हमारे पास, वेलोसिटी आ गई हमारे पास। This is all physical quantities because it will be measurable. Number second, अगर हम बात करें physical quantity की ही दो टाइप्स हैं हमारे पास। physical quantities हमारे पास दो किस्म की physical quantities होती हैं, वो कौन सी दो टाइप्स हैं हमारे पास? नंबर वन है हमारे पास फंडामेंटल quantity. फंडामेंटल quantity है हमारे पास एक, और फंडामेंटल क्वांटिटीज़ कौन सी क्वांटिटीज़ होती हैं तो अपने याद रखनी है, which is independent, ऐसी क्वांटिटीज़ जो इंडिपेंडेंट होती हैं, जो किसी से डिराइव्ड नहीं होती, जिसको हम क्या ट्रीट करते हैं, ये क्या हैं, इंडिपेंडेंट क्वांटिटीज़ हैं स्टूडेंट, याद रख लो आप। हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटीज़ कौन सी क्वांटिटीज़ होती हैं जो इंडिपेंडेंट होती हैं, which can be treated as independent, which can be treated as, जिसको हम मानते हैं कि ये इंडिपेंडेंट हैं। अब यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है, यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है कि बताइए कितनी क्वांटिटीज़ हमारे पास फंडामेंटल हैं, how many quantities are fundamental. तो आपने याद रखना है there are seven quantities fundamental. कितनी क्वांटिटीज़ हैं हमारे पास फंडामेंटल? सेवन क्वांटिटीज़ ऐसी हैं जिसको हम क्या मानते हैं, फंडामेंटल क्वांटिटीज़। तो कितनी हैं? There are seven fundamental quantities. Okay, fundamental quantities. अब सेवन फंडामेंटल क्वांटिटीज़ तो हैं, बट इनका एक और नाम भी है, इसे हम बेस क्वांटिटीज़ भी कहते हैं। आल्सो हम इसे क्या कहते हैं, फंडामेंटल को, और क्या नाम है इसका, दूसरा नाम क्या है, याद क्या रखना है आपने, बेस क्वांटिटीज़। ओके, क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि आपको कोई गिवन क्वांटिटी दे दी जाएगी तो बताइए इनमें से कौन सी फंडामेंटल है। तो मैं आपको लिस्ट बना के दूंगा नेक्स्ट लेक्चर के अंदर कि फंडामेंटल क्वांटिटीज साथ कौन कौन सी, आपने वो याद रख लेनी है, ठीक है। अब अगर हम बात करें दूसरी टाइप की physical quantity की, तो वो होती है डिराइव्ड क्वांटिटीज़।
Derived quantities ऐसी क्वांटिटी होती हैं जिनको हम फंडामेंटल से ऑब्टेन करते हैं, ड्राइव्ड करते हैं, तो ऐसी क्वांटिटीज़ को हम क्या कहते हैं, ड्राइव्ड क्वांटिटीज़। अब अगर कोई आपको कहे कि बताइए कितनी ड्राइव्ड क्वांटिटीज़ है, तो इसकी कोई लिमिट नहीं है हमारे पास, there are lot of derived quantities. ठीक है, हम बात करेंगे जैसे फोर्स है, स्पीड है, वेलोसिटी है, मोमेंटम है, स्ट्रेन है, स्ट्रेस है, this is all what derived quantities. तो ऐसी क्वांटिटीज़ जो कहाँ से ऑब्टेन की जाती हैं, यहाँ हम कहते हैं which derived from fundamental quantities. Okay, example क्या हमारे पास, स्पीड है, फोर्स है, मोमेंटम है, हमारे पास इम्पल्स है, स्ट्रेस है, स्ट्रेन है। This is all what, this is all fundamental, sorry derived quantities. अब एक यूनिट होता है फंडामेंटल यूनिट, तो मैं यही आपको समझा देता हूँ जो यूनिट फंडामेंटल क्वांटिटीज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं, यानी फंडामेंटल क्वांटिटीज़ के लिए जो यूनिट का यूज़ किया जाता है एक्सप्रेस करने के लिए, तो उन्हें हम कहते हैं फंडामेंटल यूनिट कहते हैं। और ड्राइव्ड यूनिट्स वो यूनिट होते हैं जो किसके साथ कनेक्टेड होते हैं। इन सिंपल अगर मैं आपको कहूँ तो आपने ऐसा याद रख लेना है, इसके साथ जो कनेक्टेड होंगे वो हमारे होंगे फंडामेंटल यूनिट। ओके, और इसके साथ जो कनेक्टेड होंगे वो क्या होंगे, our derived UNIT. Okay, ये आपने याद रख लेना है। फंडामेंटल यूनिट वो यूनिट होते हैं जो किसके लिए यूज़ किए जाते हैं, फंडामेंटल क्वांटिटीज़ को एक्सप्रेस करने के लिए। ड्राइव्ड यूनिट वो यूनिट होते हैं जो किसके लिए यूज़ किए जाते हैं, ड्राइव्ड क्वांटिटीज़ को एक्सप्रेस करने के लिए। अब आते हैं हम अपना जो खास मेन टॉपिक था सिस्टम ऑफ यूनिट के ऊपर। तो स्टूडेंट सिस्टम ऑफ यूनिट हमारे पास क्या है, देखो अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर अलग-अलग सिस्टम ऑफ यूनिट थे, तो हम वन बाई वन करके डिस्कस करते हैं। चलिए मैं इसको रब कर देता हूँ। हम सिस्टम ऑफ यूनिट की बात कर रहे हैं, तो सिस्टम ऑफ यूनिट में जो नंबर वन हम बात करेंगे वो होगा C G S system of unit. अलग-अलग जगह पर अलग-अलग सिस्टम ऑफ यूनिट यूज़ किए जाते थे, यानी मेज़रमेंट करने के लिए अलग-अलग सिस्टम का यूज़ किया जाता था। उसमें जो हम नंबर वन पढ़ेंगे वो है हमारा F sorry C G S system. C G S system ये आपने याद रखना है, सी जी एस सिस्टम। इसमें अब आपने याद क्या रखना है, सी जो है ये आता है फॉर सेंटीमीटर के लिए, जी जो है ये आता है ग्राम के लिए, और एस जो है ये किसके लिए आता है? सेकंड, यानी टाइम के लिए हम कह सकते हैं, या सेकंड के लिए हम इसका जो मीनिंग है। सी जी एस के अंदर देखो हमारे पास सेंटीमीटर है, ग्राम है और क्या है, सेकंड है। सेंटीमीटर हम किसके लिए यूज़ करते हैं? लेंथ के लिए। लेंथ को मेज़र करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? मास को मेज़र करने के लिए हम इसमें किसका यूज़ करते थे? ग्राम का। और सेकंड के लिए क्या यूज़ करते थे हम? टाइम को मेज़र करने के लिए हम किसका यूज़ करते थे? सेकंड्स का हम यूज़ करते थे सिस्टम ऑफ यूनिट के अंदर। अब ये जो सी जी एस सिस्टम है ये कहाँ पर आया था, तो ये आपने याद क्या रखना है, it is a French type system, it is a French type system of unit, यानी ये फ्रेंच के अंदर ये सिस्टम ऑफ यूनिट अडॉप्टेड था। वहाँ पर लेंथ को सेंटीमीटर में मेज़र किया जाता था, मास को ग्राम में मेज़र किया जाता था और टाइम को किसमें मेज़र करते थे हम? सेकंड के अंदर मेज़र करते थे। अब इससे जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपने याद क्या रखनी हैं। अगर आपको एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ जाता है यहाँ से भी कि बताइए वन मीटर, ये तो सबको याद होगा, वन मीटर किसके बराबर होता है? हंड्रेड सेंटीमीटर के बराबर। तो बताइए वन सेंटीमीटर कितना होगा? टेन की पावर माइनस टू मीटर के बराबर। इसी तरीके से वन के जी बराबर होता है थाउजेंड ग्राम के। तो बताइए वन ग्राम किसके बराबर होगा? टेन की पावर माइनस थर्टी के जी के। तो रिमेंबर it, तो आपने याद रख लेना ये आपको आ सकता है एग्जाम में, बताइए सी जी एस सिस्टम किसको रिप्रेजेंट करता है, तो सेंटीमीटर, ग्राम और सेकंड को। सेंटीमीटर लेंथ के लिए है, ग्राम मास के लिए, और सेकंड किसके लिए है? टाइम के लिए। एक और हमारे पास सिस्टम ऑफ यूनिट है, famous system of unit F P S system. F P S system British system of unit था। अब ये किसको रिप्रेजेंट करता है, तो चलिए वो भी हम देख लेते हैं। ओके, मैं इसको रब कर रहा हूँ। ये था हमारा number one system of unit. दूसरा हमारा F P S system of unit. F P S, F P S system of unit में एफ का मतलब क्या होता था? फुट। क्या मतलब था? फुट। पी का मतलब क्या था? पाउंड। और एस का तो सेम ही है, सेकंड। यहाँ पर लेंथ के लिए क्या यूज़ किया जाता था? फुट का यूज़ करते थे। लेंथ को मेज़र करने के लिए फुट का यूज़ करते थे। अभी भी हम अपनी हाइट को मेज़र करने के लिए फुट का यूज़ करते हैं। मास को वो किससे मेज़र करते थे? पाउंड के अंदर। और टाइम के लिए हमारे पास क्या था? सेकंड। आपने याद रखना है, फुट हमारे पास आ गया, पाउंड आ गया हमारे पास, ओके, और टाइम आ गया सेकंड। अब स्टूडेंट ये आपने याद रख लिया।
अब यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि बताइए एक पाउंड के अंदर कितना मास हो सकता है, ये क्वेश्चन बन सकता है। और एक और इम्पॉर्टेंट बात आपको बतानी है, वो ये वाली है कि ये कहाँ पर था ये system of unit, British, British system of unit था ये सिस्टम ऑफ यूनिट। अब यहाँ पर इम्पॉर्टेंट क्या है आपके लिए, वो ये है, बताइए वन मीटर, एक मीटर के अंदर कितने फुट होते हैं। तो याद कर रखना एक मीटर के अंदर कितने फुट बनते हैं, तो अपने याद ये रखना है कि एक मीटर के अंदर हमारे पास three feet three point thirty seven inches, important है स्टूडेंट, ये एक मीटर जो बनता है वो बनता है three feet three point thirty seven inch का। ओके, वन पाउंड कितना होता है, एक पाउंड के अंदर कितना मास होता है, एक पाउंड के अंदर होता है zero point four five three K G. Okay, remember it, zero point four five four K G आता है ज़्यादातर। और अगर आपको पूछा कि एक के जी के अंदर कितने पाउंड होते हैं तो टू पॉइंट, देखो एक पाउंड के अंदर कितने के जी होते हैं, zero point four five four K G, और एक के जी के अंदर कितने पाउंड होते हैं, two point five zero five pound. Okay, तो ये चीज़ें आपको कुछ याद रखनी है। अब आता है एक यार्ड, यार्ड भी एक सिस्टम ऑफ यूनिट में अंदर आता है। एक यार्ड के अंदर कितने मीटर होते हैं या एक यार्ड के अंदर कितने इंचेस होते हैं, तो एक यार्ड के अंदर स्टूडेंट वन यार्ड के अंदर थर्टी सिक्स इंचेस होते हैं। ओके, और अगर हम मीटर की बात करें तो zero point nine one four four metre का क्या बनता है, एक यार्ड बनता है। तो ये आपको याद रखनी है ये बातें। एक मीटर तीन फीट three point thirty seven inches का होता है, वन पाउंड होता है zero point four five K G के, और वन के जी होता है two point five zero five pound के बराबर होता है। ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। यहाँ से देखिए मैंने कई बार क्वेश्चन ऐसे एग्जाम में आए हुए, तो आज हम इतना ही रखेंगे, ज़्यादा लंबे लेक्चर तो हमने बनाना नहीं है, बोर हो जाते हैं ज़्यादा लंबे लेक्चर से। थोड़ा पढ़ेंगे, नीट एंड क्लीन स्टडी करेंगे। ओके, आज हम इतना ही रखते हैं। Okay, thank you very much. Next lecture में मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ।